नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका jyotish disha satya ki raah में। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi. 30 जुलाई आज का दिन और अभी चंडीगढ़ में हूं। कल आप फिर हमसे गाजियाबाद मिल सकते हैं और 3, 4, 5 ये 3 दिन हमारी आपकी मुलाकात जयपुर में होगी। तो गाज़ियाबाद, जयपुर, जिन भी शहरों में आपको मिलने की इच्छा है हम आपका स्वागत करेंगे मिलने के लिए। एक बार पुनः आपको याद दिला दें कि 26 सितंबर 2024 से 2 अक्टूबर 2024 तक गया जी में पितरों की शांति के लिए पिंडदान की विधिवत समुचित व्यवस्था की गई है। आप सब परिवार आकर पिंडदान करते हुए पितरों का आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं अब आज के jyotish disha का।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति jyotish disha satya ki raah।
सबसे पहले जानते हैं आज का पंचांग। श्रावण माह कृष्ण पक्ष दसवीं तिथि है आज शाम चार बजकर चौवालीस मिनट तक। इसके बाद एकादशी तिथि का उदय। चंद्रमा आज वृषभ राशि में है और नक्षत्र कृतिका रहेगा दस बजकर बाईस मिनट तक सुबह, उसके बाद रोहिणी। सूर्य का नक्षत्र है कृतिका जो भरणी के बाद आता है और चंद्रमा का नक्षत्र है रोहिणी जो कृतिका के बाद आएगा। योग रहेगा वृद्धि, तदनुसार दिनांक 30 जुलाई दिन मंगलवार। मंगलवार को राहु काल दोपहर 3 से चार बजकर तीस मिनट तक और गुलिक काल दोपहर 12 से एक बजकर तीस मिनट तक। राहुकाल नए और शुभ कामों के लिए शास्त्रोक्त त्याज्य है, मतलब इसमें कोई नया और शुभ काम आरंभ नहीं होता। गुलिक काल में कोई भी नए और शुभ काम का शुभारंभ कर सकते हैं। तो पंचांग जाना आपने आज, तिथिवार, योग, नक्षत्र, राहुकाल, गुलिक काल आदि सब कुछ आपने जान लिया है। अब आज का विषय भी जान लीजिए। आज हम आपको बताएंगे कुंडली में अपमृत्यु, शीघ्र मृत्यु, असामयिक मृत्यु आदि के योग कैसे बनते हैं।
जरूर देखिएगा, कार्यक्रम के मध्य में कभी भी हम बता सकते हैं आज सामयिक मृत्यु किसकी होती है और उसमें कौन से मुख्य ग्रह जिम्मेदार हैं, उस पर हम आज चर्चा करेंगे। बस देखना ना भूलिएगा हमारे साथ स्पेशल आज का भविष्यवाणी। आइए जानते हैं। मेष राशि, उतार चढ़ाव अचानक से कुछ बढ़ सा रहा है। आज चंद्रमा की स्थिति द्वितीय भाव में है। अपना नक्षत्र है चंद्रमा का तृतीयेश का नक्षत्र। ये कई प्रकार की मानसिक कष्ट देता है। व्यापार की बात करें तो रिस्क लेने से मैं मना करूंगा। किसी कीमत पे रिस्क मत लीजिएगा, दुख देगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए आज कुछ नए रास्ते खोलेगा, कुछ नई शुरुआत देगा, वहां पर आप इन्वॉल्व हो सकते हैं। सरकारी क्षेत्र कुछ बेहतर रिजल्ट की तरफ इशारा करता है, शुभ परिणाम की तरफ इशारा करता है। गवर्नमेंट सेक्टर वालों के लिए कुछ नई जिम्मेदारियां प्राप्त हो रही हैं। दाम्पत्य जीवन अचानक किसी मोड़ पर आकर के आपको कुछ कष्ट दे सकता है, सावधान रहें। स्वास्थ्य के मामले में ब्रीथिंग प्रॉब्लम आज हो सकती है, सांस की दिक्कत। क्या उपाय करना है अगर आपकी राशि मेष है? आज मेष राशि वालों को अपने ऊपर गंगा जल का छिड़काव करना है। शुभ रंग स्लेटी, भाग्य बावन प्रतिशत। वृषभ राशि, उतार चढ़ाव बढ़ रहा है, अचानक किसी मुश्किल की स्थिति आ सकती है। पढ़ाई नहीं हो पाएगी, परेशान रहेंगे आज, मन खिन्न रहेगा। थर्ड हाउस एक्टिवेट होगा दोपहर के बाद, आपके ऊपर प्रेशर डालेगा।
हर प्रकार से आपको सकारात्मक होते हुए चलना चाहिए। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए तनाव दे रहा है। सरकारी क्षेत्र को साध कर आप आगे बढ़ सकते हैं। दाम्पत्य जीवन आपके ऊपर ईश्वरीय अनुकंपा देगा, एक दूसरे के प्रति भावनात्मक मजबूती देगा। स्वास्थ्य अकस्मात कुछ समस्या खड़ा कर रहा है। उपाय क्या करना है? अपने कंठ पे हल्का सा शहद लगाइए। शुभ रंग आपके लिए आज बादामी, भाग्य प्रतिशत चौवन। मिथुन राशि, द्वादश के चंद्रमा के साथ आरंभ होगा आज का दिन। पढ़ाई इधर उधर की बातों के कारण कुछ और कारणों के वजह से नहीं हो पाएगी आज। पढ़ाई में मन कम लग रहा है। व्यापार की बात करें तो अगर आपका व्यापार जो तो ट्रैवल का है या यात्रा जिसमें होती है तो उसमें तो बेहतर रिजल्ट मिलेगा, लेकिन बाकी अन्य व्यापार मिथुन राशि वालों का आज कम चल पाएगा। किसी न किसी कारण से धनार्जन कम होगा। प्राइवेट सेक्टर की चर्चा करें तो स्थितियां यहाँ पर संतुलित है। प्राइवेट सेक्टर में संतुलन बना हुआ है हर प्रकार से। सरकारी क्षेत्र थोड़ा बहुत परेशान करेगा। गवर्नमेंट सेक्टर में स्थिति डावाडोल होगी। दाम्पत्य जीवन एक दूसरे को आज समझकर समय देने का प्रयास करना होगा। स्वास्थ्य जुकाम खांसी के साथ साथ लीवर की समस्या दिखती है। क्या उपाय करना है? ओम दुम दुर्गायै नमः। माँ दुर्गा की इस मंत्र का 21 बार जाप कर लीजिए। शुभ रंग आपके लिए आसमानी, भाग्य प्रतिशत बावन, फिफ्टी टू। चर्चा अगली राशि कर्क की। यहाँ पर एकादश के चंद्रमा का प्रभाव आप पर दिखाई देगा। आज चंद्रमा अपने ही नक्षत्रों में है तो आपका दिन आज सकारात्मक और बेहतर बनाएगा। पढ़ाई अच्छी करेंगे, शिक्षा में कोई रुकावट नहीं, परेशानी नहीं। व्यापार आपके लिए कष्ट और तकलीफ दे रहा है, थोड़ा संभल कर चलने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए स्थितियां हर कदम पर अनुकूल और पॉजिटिव है। सरकारी क्षेत्र कुछ स्थितियों में गड़बड़ करेगा, गवर्नमेंट सेक्टर को साधने का प्रयास करें। दाम्पत्य जीवन पति पत्नी के बीच तालमेल इधर उधर से आपको उलझाएगा, संभलने की ज़रूरत है। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन बैक की प्रॉब्लम, जुकाम आदि की शिकायत करेगा। क्या उपाय करना अगर आपकी राशि कर्क है? आज कर्क राशि वालों को एक लाल पुष्प शिवलिंग पे अर्पित कर देना है। शुभ रंग आपके लिए पीला, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। सिंह राशि, दशमस्थ चंद्रमा की स्थिति बहुत संतुलन आपको दे रही है। आज आप संतुलित रहेंगे हर कदम पर। पढ़ाई अच्छी चल रही है आपके लिए, मजबूत स्थितियां हैं आज आपकी। व्यापार की स्थिति के लिए आज दूसरों पर निर्भर रहना पड़ सकता है। आज कुछ आपके हाथ से बाहर जाएगा। शेयर बाजार आदि में निवेश कम करें या ना करें, नुकसान की संभावना है। प्राइवेट सेक्टर नौकरी में जमे रहेंगे आज, बॉस प्रसन्न रहेंगे, आपका एनर्जी लेवल गजब का हाई रहेगा। आज का दिन सरकारी क्षेत्र में प्रेशर फील करेंगे थोड़ा। आज आप अलग ही स्वैग में हैं, लिहाजा वायलेंट हो सकते हैं। आप पर कोई दबाव बनाया और आप उसे एक्सेप्ट ना कर पाए, इस प्रकार की स्थिति आ सकती है। दाम्पत्य जीवन अनुकूल रहेगा, अवसर अच्छा देगा। आज एक दूसरे के करीब आने का मौका मिलेगा। अनुकूलता है, हर प्रकार से शुभता है। स्वास्थ्य के मामले में कमर दर्द की शिकायत, हड्डियों की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है अगर आपकी राशि सिंह है? मस्तक पर हल्दी का तिलक लगाइए। शुभ रंग आपके लिए गुलाबी, भाग्य प्रतिशत पचपन। कन्या राशि, भाग्य स्थान पर चंद्रमा विराजमान, यात्राओं का दौर रहेगा, पढ़ाई नहीं हो पाएगी। तमाम व्यक्तिगत कार्यों में आज व्यस्तता बहुत बढ़ेगी। व्यापार अच्छा है, पार्टनरशिप टिकेगा, परिस्थिति आपके अनुसार रहेगी, चीज़ें बहुत अनुकूल और सकारात्मक रहेंगी। स्वास्थ्य के मामले में खाने जो है डाइजेशन की समस्या, खांसी जुकाम की शिकायत कन्या राशि, कुछ चोट चपेट की संभावना भी है यात्रा में। क्या उपाय करना है आज? आज कन्या राशि वालों को माँ गायत्री को प्रणाम करके ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्।
ये जाप कर लीजिए 24 बार। शुभ रंग आपके लिए आज नीला, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। तुला राशि, अष्टम में चंद्रमा रहेंगे, मन बेचैन रहेगा, खिन्न रहेगा, पढ़ाई में बिल्कुल नहीं लगेगा, उतार चढ़ाव बढ़ सकता है। व्यापार आपके लिए अच्छा रहेगा, अवसर अच्छे देगा, बिजनेस में हर कदम पर आपको लाभ मिलेगा, शुभता बनी रहेगी। प्राइवेट सेक्टर को संभालते हुए कदम बढ़ाना होगा, कुछ उतार चढ़ाव बढ़ सकते हैं, मन कम लगेगा बिजनेस में और प्राइवेट सेक्टर में। सरकारी क्षेत्र आपके लिए आज बहुत बेहतर रहेगा, अच्छा परिणाम दे रहा है, सकारात्मक परिणाम दे रहा है। एक दूसरे को समझने में आप कामयाब होंगे। दाम्पत्य जीवन कुछ स्थितियां पति पत्नी के बीच तालमेल की कमी दिखाती है, संभल कर चलना होगा। स्वास्थ्य के मामले में लीवर की समस्या और पेट की दिक्कत हो सकती है। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर अपने कंठ पे लाल चंदन लगा लीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए पीला, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। वृश्चिक राशि, सब कुछ बहुत आसान और सहज रहेगा। पढ़ाई में किसी प्रकार की दिक्कत नहीं रहेगी, शिक्षा बहुत अनुकूल रहेगा। व्यापार आपके लिए टफ है, बिजनेस पर ध्यान देने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर कुछ अनुकूलता अपने आप लेकर चल रहा है। सब कुछ बहुत सकारात्मक और शुभ रहेगा। सरकारी क्षेत्र की स्थिति को साधने का प्रयास करें, गवर्नमेंट सेक्टर आपके द्वारा सध जाएगा। दाम्पत्य जीवन, पति पत्नी के बीच तालमेल कहीं ना कहीं कम दिखाई देता है, थोड़ा संभल कर चलने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो स्थितियां आज इधर उधर की बातों की वजह से दिक्कत कर रही है, अच्छा फील नहीं करेंगे। क्या उपाय करना है आज वृश्चिक राशि वालों को? प्रयोग के तौर पर आज गंगा जल अपने ऊपर छिड़काव कर लीजिए। शुभ रंग आपके लिए आज काला, भाग्य प्रतिशत पचपन। धनु राशि, धनुराशि की स्थिति चंद्रमा की आज बहुत बेहतर है, छठे भाव में है, उच्च का है। गुप्त शत्रुओं पर आज आक्रमण होगा, कोई आपके सामने पनप नहीं पाएगा। पढ़ाई बहुत अच्छी कर रहे हैं आप, शिक्षा की चिंता न करें। व्यापार आप अनुकूल लेकर चल रहे हैं, बिजनेस में आगे बढ़ते जाएंगे।
प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ नए प्रभाव दिखाएगा, चीज़ें बहुत बेहतर होती जाएंगी। सरकारी क्षेत्र को संभाल कर आगे बढ़ना होगा, गवर्नमेंट सेक्टर को संभाल कर आगे बढ़ना होगा। दाम्पत्य जीवन बेहतर रहेगा, पत्नी और पति के बीच तालमेल अच्छा है, सपोर्ट मिलेगा। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो परिस्थिति थोड़ी गड़बड़ हो सकती है, जुकाम खांसी और आज अगर लीवर की प्रॉब्लम है तो उसमें आज आपको दिक्कत आएगी। क्या उपाय करना धनुराशि वालों को? प्रयोग के तौर पर भगवान शिव का ध्यान करना है। ओम नमः शिवाय 21 बार इसका जाप कर लें। शुभ रंग आपके लिए आज बादामी, भाग्य प्रतिशत 55। चर्चा अगली राशि मकर की। आपके पंचम में रहेंगे चंद्रमा और देखिए सप्तमेश होकर के चंद्रमा अपने उच्च राशि में है और नक्षत्र चंद्रमा का ही है। आज का दिन आपका दिन है, अनोखा है, जो चाहेंगे आपको मिलेगा, लाभ हर कदम पर होगा, सकारात्मकता रहेगी, पढ़ाई बहुत अच्छी चलेगी, आप चिंता ना करें। व्यापार अनुकूल है, अवसर अच्छे मिलेंगे, बिजनेस में आप तेजी से आगे बढ़ेंगे। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ नया और बड़ा करेगा। सरकारी क्षेत्र की स्थिति को सुधारने में आप कामयाब होंगे। दाम्पत्य जीवन इधर उधर की चीज़ों से आपको उलझाएगा। समझदारी का परिचय दें और सब कुछ समेटने का प्रयास करें। स्वास्थ्य के मामले में आज पेट की समस्या और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना है? अपने कंठ पे आज दही का तिलक लगा लीजिए। शुभ रंग आपके लिए आज ग्रे, भाग्य प्रतिशत बावन। कुंभ राशि, समय अनुकूल रहेगा, शिक्षा की स्थिति गजब की रहेगी, अनुकूलता आपके साथ है। व्यापार थोड़ा सा टफ है, बिजनेस की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है, उतार चढ़ाव बढ़ रहा है, रिस्क नहीं लेना है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ बेहतर परिणाम दे रहा है, अनुकूल परिणाम दे रहा है। सरकारी क्षेत्र की स्थिति को साधने में आप कामयाब होंगे। दाम्पत्य जीवन अनुकूल है, पति पत्नी के बीच तालमेल अच्छा रहेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करें। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन बैक की प्रॉब्लम और आंखों की समस्या हो सकती है। उल्टी हथेली पर थोड़ा सा गुलाब जल लेकर के अपने ऊपर छिड़काव कर लीजिए। शुभ रंग आपके लिए आज हरा, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। अंतिम राशि मीन, यहाँ चंद्रमा तृतीय भाव में है। उतार चढ़ाव से युक्त दिन, लेकिन शिक्षा में पूर्णता, पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे, कहीं रुकावट और बाधा नहीं है। व्यापार भी अच्छा है, अनुकूल है, बिजनेस में चिंता ना करें। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ नया और उत्तम शुरुआत देगा। सरकारी क्षेत्र को बेहतर करने के लिए आपको कामयाबी मिलेगी।
दाम्पत्य जीवन कुछ इधर उधर की चीज़ों से आपको परेशान कर रहा है। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन कमर दर्द की शिकायत और आंख की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर किसी छोटे बच्चे को कुछ खाने पीने के लिए देना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज बैगनी, भाग्य प्रतिशत चौवन। राशियों की स्थिति 20 मिनट में आप तक पहुंचा दिए हैं। अब आज का जो विषय हमने लिया है, रोचक विषय है। तीन सूत्र देंगे कम आयु के संकेत का। सबसे पहला सूत्र असामयिक मृत्यु का सूत्र, लग्न जीरो से तीन डिग्री का हो या सत्ताईस से तीस डिग्री का हो। नंबर दो, लग्नेश जीरो से तीन डिग्री का हो या सत्ताईस से तीस डिग्री का हो। नंबर तीन, चंद्रमा छः, आठ या बारह में हो अथवा तीन, ग्यारह में हो और जीरो से पांच डिग्री का हो अथवा नीच का हो इन्हीं राशियों में या नीच के किसी अन्य ग्रह के साथ हो, भले ही जैसे कर्क में हो लेकिन मंगल बैठ जाए साथ में तो मंगल नीच का हो गया। तो चंद्रमा पीड़ित हो, लब्बो लुआब ये निष्कर्ष ये कि चंद्रमा पीड़ित हो। और तीसरा अंतिम सूत्र, चारों केंद्र खाली हो। ऐसी स्थिति में जातक की आयु जीरो से बारह वर्ष के अंदर में होती है। इसे हम ज्योतिषीय भाषा में बालारिष्ट योग कहते हैं, बचपन में ही अरिष्ट होना। अब मृत्यु का स्वरूप क्या होगा? एक्सीडेंट होगा, पानी में डूबना होगा, घर का गिरना होगा, दीवार में दबना होगा, क्या होगा? ये अष्टम और अष्टमेश की स्थिति पर निर्भर करता है। ठीक, ध्यान दीजिएगा, अष्टम और अष्टमेश की स्थिति पर ये निर्भर करेगा। तो उम्मीद करेंगे कि आपको समझ में आया होगा। ज्योतिष में अध्ययन करने वालों को ये हेल्प करेगा। कोई भी कुंडली में पचासवें साल का Prediction करने से पहले बालारिष्ट देखा करिए। पता चला कि आपने बोल दिया कि सत्ताईसवें साल में बेटा होगा और वो बारह साल में मर जाए, तो ये आपकी गलती है, ज्योतिष विज्ञान झूठा नहीं होता। चर्चा अब आगे करते हैं आज के स्पेशल सक्सेस की का। मध्यमा उंगली में सरसों का तेल लगाकर पृथ्वी को छूकर माथे से लगा लीजिए। अब आज का भाग्याक्षर मेष, ता अक्षर वृषभ या मिथुन, बा अक्षर कर्क, वा सिंह, गा अक्षर कन्या, धा तुला, या अक्षर वृश्चिक, न धनु, मा अक्षर मकर, खा कुंभ, च अक्षर मीन, वा। ये शुभ भाग्याक्षर सादे चौक और कागज पर लिखकर अपने पास रखें और आनंद उठाएं। अब चलते चलते आज का आयुष्मान भव है। आज जिनका जन्मदिन है, दिनांक 30 जुलाई को जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। हमारे संस्थान से भी आप विशेष आहुति डलवा सकते हैं कि इस वर्ष आपने क्या सोचा है, क्या चाहते हैं, उसके निमित्त विशेष आहुति आपके जन्मदिन के पावन अवसर पर कैसे डलवाना है। Nine three five four six one nine two five zero पर व्हाट्सएप करिए, डिटेल आपको मिल जाएगा। आगे बढ़ते हैं और अब जान लेते हैं क्या उपाय है। तो जिसका आज 30 जुलाई को जन्मदिन है, 3 लोगों को भोजन कराइए, रुद्राभिषेक कराइए और 2 बरगद के पौधे लगवाइए। जिसकी आज मैरिज एनिवर्सरी है, 11 तुलसी के पौधे किसी मंदिर में दान करना है और एक माला गायत्री मंत्र का जाप करके पति पत्नी किसी जरूरतमंद को खाना खिला दे। बस आज के लिए इतना ही। जयपुर वाले तुरंत अपॉइंटमेंट ले लें। जयपुर आ रहे हैं 3, 4, 5 अगस्त को और उसके बाद गुवाहाटी 10, 11, 12 अगस्त। धन्यवाद, नमस्कार, श्री कृष्णा, श्री राधे।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य santosh santoshi जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग-अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।